काले मेकाप आने थे उन लोगों के दो नाम थे इंद्र सेना या मैंडग मंडली बिल्कुल एक दूसरी के विपरित जो लोग उनके नगन स्वरूप सरीर उनके उचल कूद उनके शोर सरावे और उनके कारण गली में होने वाले कीच और कादो से चिर्दे थे वे उनने कहते जो लोज से नाम गाव में जिनंको कुछ पसंद नहीं होते वह उनको मैंडग मंड़ली बोलते थे क्योंकि वह बहुत वह शोराव करते कीच़ण में कूदते थे जिनको इन से नफरती वह उनको इस नाम से बुलाते थे वे होते थे 10-12 बरस से 16-18 बरस के लड़के सावला नंगा वदन सिर्फ एक जांगिया या कभी कभी सिर्फ लंगोटी एक जगए इकटे होते थे पहला जयकारा लगता था बोल गंगा मैया की जयकारा सुनते ही लोग सावदान हो जाते इस्तरे और लड़के छजे बारजे से लब होते न गाओं में छजे जिस गाओं के मकान वहां से या फिर दरवाजे से जाकरे लगती थी और ये विचित्र न धड़ंग टोली उचलती कुदती समवेत पुका लगाती समवेत का मतलब होती एक साथ पुका लगाती काले मेगा पानी दे गगरी फुटी बैल प्यासा मतलब काले मेगा पानी दे क्योंकि हमारे गगरी फुट गई और हमारे बैल जो क्या है प्यासे हैं पानी दे गुड़ धानी जिसको क्या बोलते हैं गेव को सेक्के बनाते हैं न राकी से पहले वो गुड़ धानी होती है काले मेगा पानी दे दे उचलते कुटते एक दूसरे को धकियाते मतलब एक दूसरों को धक्का देते हुए लोग गली में किसी दूमहले मकान के सामने रुख जेत मतलब मतलब दूमजिला मकाcion पानी दे महिया इंदर से नाही है और जिन गरों में आखिर जेत या सुरु आसाड के उन सुके दिनों में पानी की कमी होती जिन गरों में कुए भी सुखे होते थे उन गरों से भी सहज कर रखे हुए पानी में से बाल्टी या घड़े भर कर इन बच्चों को सर से पैर तक तर कर दिया जाता था ये भीगे बदन मिट्टी में लोट लगाते पानी फैकने से पैदा हुए किचण में लत्पत हो जाते थे पाव, बदन, मुझ, पेट, सब पर घंदा की चड़ मलकर फिर हाक लगाते बोल गंगया मैया की जे और फिर मंडली बांद कर उचलते कुदते अगले घर की और चड़ पढ़ते बाद लोगों को टेरते, टेरना मतलब देखते, बाद लोगों क्या करते थे, डेखते हैं काले मेगा पानी दे बस सचमुच ऐसे दिन होते थे जब गली मुहला गाव शहर हर जगर लोग गर्मी में भुन भुन कर तरही माम कर रहे होते हैं मतलब हाय तोबा करो तरही माम का मतलब क्या था हाय तोबा करो बहुत ज़दा गर्मी लगती है जेट के दस तपा बित कर असाड का पहला पक्वारा भी बीच चुका होता है पर सितीज पर कई बादल की रेक भी नहीं लिखती होती है कुए सुकने लगते हैं नलों में तो एक बहुत कम पानी आता है और आता भी तो आधी रात को भी मानों खोलता हुआ पानी जो बहुत गरम पानी आता हो सहरों के तुलना में, गाओ में और भी हलत खराब होती है जहां जूता ही होनी चहिए वाह खेतों की मिटी सूक कर पतर हो जाती है कि पानी ही नहीं होता है, इसल्एवे मिटी कैसी हो जाती है सूक कर एकदम पतर जैसे होती है फिर उसमें पपड़ी भी पड़ जाती है, समस्ते और पपड़ी बीच में दरारे पड़ जाती है, जमिन फटने लगती है, लू ऐसी की चलते चलते भी आदमी आदे राश्ते में लू खाकर गी पड़े, इतनी गर्मी तेज होती है, दोर धंगर मतलब की जो पसु पक्षी, वो भी प्यास के मारे मरने लगते हैं, लेकिन बारिश का कई नाव निसा ने, ऐसे में पूजा पाट, कथा विदान सब करके लोग जब हार जाते, तब अंतिम उपाय के रूप में निकलती है, ये इंदर सेना, वर्सा के बादलो के स्वामी हैं, इंदर और इंदर की सेना टोली बान कर कीचर्ड में लटपत, निकलती, पुकारते हुए मेगों को पानी मांगते हुए, प्यासे, गलों और सुके खेतों के लिए, पानी की आसा पर जैसे सारा जीवन आकर टिक गया हो, बस एक बात पर मेरे समझ में नहीं आती थी कि जब चारों और पानी की इतनी क कमी हैं, तो लोग घर में इतनी कटिनाई से इकटा करके रखा हुआ पानी बाल्टी भर भर कर इन पर क्यों फैकते हैं, ये कौन कह रही है, लेकी का, जब उनको पता है कि वही पानी की इतनी कमी है, तो फिर वो ऐसे पानी क्यों फैक रहे हैं, यैसे निर्मम बरबादी है पानी की ये देखो, ये वो में खेडिकिया ज़रों के चज्जे जो बता हैं, वो इस तरीके से होते हैं, देश को कितनी शती होती है, वो इस तरीके से पानी स्फैकने से देश में पानी की कितनी कमी है, और फिर इस तरीके स्फैक होती है, तो पानी की और शती हो जाएके, इस तरह के अंध्विश्वासों से कौन कहता है कि इंद्र की सेना अगर इंद्र महाराज से ये पाने दिलवा सकते तो खुद अपने लिए पानी क्यों नहीं मांग लेते पर कुछ तो बच्पन के आर्य समाजी संसकार थे और एक कुमार सुधार सभा काइम होती उसका उपमंत्री भी बना दिया गया था जो समार सुधार का जोस को जादा ही था अन्वी सासों के खिलाब तो तरकस में तीर रखकर गुमता रहा तरकस का मतलब होता जो तीर रखने की जगा होती है ठीक है जहां हम तीरों को एक साथ रखते हैं पीछे लगाते हैं वो तरकस मगर मुश्किल यह थी कि मुझे अपने बच्पन में जिस से सबसे ज़्यादा प्यार मिला वे थी जी जी यू मेरे रिस्ते में कोई नहीं था उम्र में मेरी मा से भी बड़ी थी पर अपने लड़के बहू सबको छोड़कर उनके प्रान मुझी में बसते थे और वे थी उ माम रिती रिवाजों, तीज तिहारों, पूजा अनुस्टावनों की खान, जिनिक कुमार सुदार सभा का ये उपमंत्री अंध विश्वास कहता था और उन्हें जड़ से उखाड फैकना चाहता था पर मुश्किल यह थी कि उनके कोई पूजा विदान, कोई तिहार, मतलब वो इतनी भगवान की भगती की हर अनुस्टान पूजा में अपने भाई को बुलाता, लेकिन जो भाई है, भाई मतलब कौन हमारे लेखक, उनको ये सब पाखंड लगता था, फिर भी वो सामिल होते थे, दीवाली है तो गोबर और कोडियों से गोबर दन और सत्या बनाने में लगा हूँ, जनमास्क में तो रोज आट दिन की जाकी तक को सजाने और पंजरी बाटने में लगा हूँ, हर छट है तो छोटी रंगिन कुलाडियों में भुजा भरा रहा हूँ, कुलड़ियों में सोरे, कुलड़ियों, जो मित्ती के कुलड़ आते न उसमें, बूज़ा मुझे नहीं पता ना किसी में भूना चना ये हो सकता देखो किसी में भूनी मतर मतलब सेके हुए चने छेकी हुई मतर किसी में भूने अरवा चावल किसी में भूना गेहू जी ये सब मेरे हाथों से कराती ताकि उनका पुन्य मुझे मिले केवल मुझे लेकिन इस पैकना है मुझे बाल्टी भरबर के पानी इस मेंडक मंडली पर इस बार लेखक ने क्या कर दिया मना करें बोलो मैं इस बार बाल्टी भर के पानी नहीं फैकोंगा इस मेंडक मंडली पर जब जीजी बाल्टी भर कर पानी लेने गई उनके बुड़े पाव डग मंगा रहे थी क्यों बुड़ी हो गई थी हाथ काप रहे थे तब भी मैं अलग मूँ फुलाए खड़ा रहा सामको उन्होंने लड़ू मट्री खाने को दिये तो मैंने उन्हें हाथ से अलग खिसका दिया मूँ फेर कर बैट गया जीजी से बोला भी नहीं पहले वे तम तम आई मतलब गुसा होई लेकिन ज्यादा देर तक उन से गुसा नहीं रहा गया पास आकर मेरा सर अपनी गोद में लेकर बोली देख भी या रूट मत मेरी बात सुन यह सब अन्विश्वास नहीं है हमने इनी पानी नहीं देंगे तो इंद्र भगवान हमें पानी कैसे देंगे बहुत जब हम यह भी हाकिकत है कि जब हम किसी को देंगे तो ही हम उससे हापिस पानी के उमीद करेंगे न मैं कुछ नहीं बोला फिर जुजी बो कि द़ना इसलिए रिशी मुनियों ने सब्सें उच्षा ही स्ताविंऑ बने mut Acho कि पहले हम देंगे तो ही हमें वापस मिलेगा गेर सब सब्सक्राइर सकते हां मिलेगर रिशी महाराज क्र Chr holding Limited 맵ेड मैं सब बड़ा था कोई बीडान करो लोगों को क्योंकि उनको जरूरत है जब हम लोगों को देंगे तो भिगवान फिर उतना ही हमें वापिस देगा है उससे ज्यादा देगा तो अब दान करना चाहिए और यह जब कोवीड चल रहा है न तो इसके अंदर तो सबको कुछ न कुछ करना ही मुझे पता है कि मेरे 12 के बच्चे सब अपने बहुत से बड़ी बड़ी बाते भी करते है उनके पास पैसा भी है लेकिन लगे न आपके पास अपने थोड़ा बहुत भी हां मुझे बदता है आपकी छोटी सी रासी से कुछ नहीं हो सकता लेकिन आप शब मिल के एक सपोर्ट करे किसी को जैसे किसी को एक oxygen का बातला भी दिलाता है या कुछ कोवीट सेंटर है वहाँ को कुछ अपनी और से हजार दो हजार जैसी भी छोटी सी भी मदद करें तो शायदे छोटी मदद भी बहुत काम की है क्योंकि यह टाइम ही ऐसा चल रहा है तो थोड़ी थोड़ी से ही कट है बहुत ही परसती खराब इस वज़े से हमको कुछ न कुछ करना चीए और आपको अपना ध्यान भी रखना चीए रिसी मुनियों को कहे बदनाम करती हो जीजी क्या उन्होंने कहा था कि जब आदमी बून-बून पानी को तरसे तब पानी कीच्छन में बहाओ लेकर क् क्यों भी आप जिसी मुनियों को क्यों बदनाम कर रहे हैं क्या उन्होंने ऐसा बोला था कि लोगों के पास पानी नहीं हो और आप फिर भी पानी उनके उपर फैको कुछ देर चूप रही दीजी फिर मटरी मेरे मुँ में डालती हुए बोली देख मीना त्याग के दान नहीं होता अगर तेरे पास लाको करोडों रूपे है और उसमें से तू दू चार रूपे किसी को दे दे तो ये क्या त्याग हुआ त्याग तो वह होता है जो चीज तेरे पास भी कम है जिसकी दुषरों के कल्यान के लिए उसे दे तु वह त्याग होता है दान तो होता है उसी का फल मिलता है कि पर द देगो तुमारे पास बहुत सारे पड़ी है चलो तुमारे पास चार रूपी है तुमें दो इक्स्रा पड़ी तुम किसी को दे दो तो वह दान नहीं कहलेग YOUR जग कि तुम अपनी भूप छोड़कर दूसरों की भूप मिटा रहे हो तो ये पुन्य का काम है फलवल कुछ नहीं मिलता है सब ढखोस लाई ये तो सब कहने की बात है लेकर कैसा कह रहा है मैंने तो कहां मैंने कहां तो पर कहीं मेरे तरकों का किला पस्त होने लगा तो मतलब किला मतलब से मतलब स्कूल का भी मूँ नहीं देखा पर एक बात देखिए कि अगर 30-40 मन गेव उगाना है तो किसान 5-6 सेर अच्छा गेव अपने पास से लेकर जमीन में क्यारिया बना कर फेक देता है समझ गए कितने 30-40 मन गेव उगाना है तो उसमें से मतलब सेर भर यानि कि ज्यादा किलो गेव अपने पास रखता है और जब उसे बोने का टाइम आता है तो क्यारियों में डाल देता है ये जो सुके हम अपने घर का पाने इन पर फेकते वह भी बुवाई है ये पाने गली में बोएंगे तो सारे शहर कस्वा घाव पर पानी वाले बादलों के फस समझ में आ गया ये तो हर आदमी का आचरन है जिससे सब का आचरन बनता है येता राजा तथा प्रजा सिर्फ यही सच नहीं है सच ये भी है कि येता प्रजा तथा राजा मतलों हमेशा कहावत के येता राजा तथा प्रजा मतलों जैसा राजा वहीं वैसी प्रजा होगी लेकिन ऐसा नहीं, पहले प्रजा भी कुछ करती है, तो अब वाला क्या है, यह ता प्रजा, जैसी प्रजा होगी, वैसे ही क्या होगा, राजा होगा, यह तो गांदी जी महाराज कहते है, जी जी का एक लड़का राष्टी आंदोलर में पुलिस की लाटी खा चुका था, करते क्या है, मांगे हर छित्र में बड़ी बड़ी है, पर त्याका कई नामों निसान नहीं है, अपना स्वार्त आज एक मात्र लक्षे रह गए, बतलो सबका यह है, कि बस हम सुकी रहने चीए, हम चटखारे लेकर इसके या उसके भश्टाचार की बाते करते हैं, पर क्या वेल प्यासे के प्यासे रह जाते, आखिर कब बदलेगी इसती, और मतलों इतना करने के बाद भी कही भी पाने की बारिश नहीं होती है, तो यह हम सब कब बदलेगी इसती, लब एक तरीके से यह आज की इसती पर वेंगे कसा है, लेकर करें, इस तरीके से कि हम सब बोल रह रहा है हमें यह काम कराना तो पहले पैसे दें हो तो फिर काम लेकिन हम नहीं करते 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 जिसे आपको लाइसेंस बनाना है तो आप क्या करते हो ओन लाइन में खड़ा रहेगा